नमस्कार दोस्तों, सबरीमाला दक्षिण भारत के प्रसिद्ध हिंदू मंदिरों में से एक है। इस मंदिर में प्रतिवर्ष करोड़ों की संख्या में श्रद्धालु दर्शन करने के लिए आते हैं। सबरीमाला मंदिर केरल राज्य में सह्याद्रि पर्वतमाला से घिरे हुए पथानामथिट्टा जिले में स्थित है। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम से 175 किलोमीटर की दूरी पर पंपा नामक स्थान है। पंपा से सबरीमाला तक पैदल यात्रा करनी पड़ती है। यह रास्ता 5 किलोमीटर लंबा है। यह मंदिर हिंदू ब्रह्मचर्य देवता अय्यप्पन को समर्पित है। मंदिर के चारों ओर पेरियार टाइगर रिजर्व का एक घना जंगल है। सबरीमाला शैववाद, शक्तिवाद, वैष्णववाद और अन्य परंपराओं का संगम है। मलयालम में सबरीमाला का अर्थ होता है पर्वत। सबरीमाला के आसपास स्थित प्रत्येक पहाड़ियों में कोई न कोई मंदिर है, जिसे देखने के लिए देश के कोने कोने से लोग यहाँ आते हैं। दोस्तों, माना जाता है कि भगवान अय्यप्पा भगवान शंकर और मोहिनी के पुत्र थे। भगवान विष्णु को हरि और शिव को हर कहा जाता था, इसलिए इस आधार पर भगवान अय्यप्पा को हरिहर के नाम से भी जाना जाने लगा। मान्यता है कि सबरीमाला मंदिर का निर्माण हजारों साल पहले राजा राजशेखर ने कराया था। पंपा नदी के किनारे राजा राजशेखर को भगवान अय्यप्पा बाल रूप में मिले थे और वो उन्हें अपने महल ले आए। इसके बाद महल में रानी ने एक पुत्र को जन्म दिया, लेकिन चूंकि राजा ने भगवान अय्यप्पा को अपना पुत्र मान लिया था, इसलिए वो पहले अय्यप्पा को राज सौंपना चाहते थे, जबकि रानी को यह मंजूर नहीं था। रानी ने तबीयत का बहाना बनाकर अय्यप्पा को शेरनी का दूध लाने के लिए जंगल भेज दिया। जंगल में अय्यप्पा ने एक राक्षसी का वध कर दिया। इससे खुश होकर इंद्र ने शेरनी को अय्यप्पा के हाथ महल भेजा। यह देखकर लोग बहुत ही आश्चर्य हुए। पिता ने जब अय्यप्पा को राजा बनने को कहा तो उन्होंने मना कर दिया और महल से गायब हो गए। काफी दिनों बाद भगवान अय्यप्पा ने पिता को दर्शन दिया और उस स्थान पर मंदिर बनवाने को कहा, जिसके बाद राजा राजशेखर ने वहीं सबरीमाला मंदिर का निर्माण करवाया। दोस्तों, इस मंदिर की कई विशेषताएं हैं, जिसके कारण देश के कोने कोने श्रद्धालु इस मंदिर में दर्शन करने के लिए पहुंचते हैं। यदि आप सबरीमाला मंदिर नहीं गए हैं तो आपको बता दें कि इस मंदिर में जाने से पहले पंपा नदी में स्नान करना पड़ता है और फिर एक दीपक जलाकर नदी में प्रवाहित करने के बाद ही मंदिर में प्रवेश दिया जाता है। सबरीमाला मंदिर अन्य मंदिरों की तरह पूरे साल नहीं खुला रहता है, बल्कि यह मंदिर श्रद्धालुओं के लिए सिर्फ नवंबर से जनवरी तक खुला रहता है, इसके बाद बंद हो जाता है। इस मंदिर में भगवान की प्रत्येक पूजा में घी का अभिषेक किया जाता है। मंदिर में जो भी श्रद्धालु घी लेकर जाते हैं उसे एक विशेष पात्र में जमा किया जाता है और फिर इसी घी से भगवान अय्यप्पा का अभिषेक किया जाता है। सबरीमाला मंदिर की खासियत यह है कि यह एक ऐसा मंदिर है जहां प्रत्येक वर्ष 2 से 5 करोड़ लोग दर्शन करने आते हैं। यह मंदिर 18 पहाड़ियों के बीच में बना है और इसकी विशेषता यह है कि प्रत्येक पहाड़ी में मंदिर स्थित है। आपको बता दें कि सबरीमाला की 18 सीढ़ियां बहुत प्रसिद्ध है। इनमें से पहली 5 सीढ़ियां व्यक्ति के 5 इंद्रियों, 8 सीढ़ियां मानवीय भावनाओं और 3 सीढ़ियां मानवीय गुणों की, जबकि अंत की 2 सीढ़ियां ज्ञान और अज्ञान का प्रतीक है।
दोस्तों, यह मंदिर भारत के अन्य मंदिरों से काफी अलग है। इस मंदिर में स्थापित भगवान ayyappa ब्रह्मचारी थे, इसलिए सदियों से इस मंदिर में सिर्फ पुरुष श्रद्धालु ही दर्शन करने के लिए आते हैं। अन्य मंदिरों की अपेक्षा सबरीमाला मंदिर के नियम भी बहुत कड़े हैं, इसीलिए श्रद्धालुओं को मंदिर में प्रवेश के लिए सभी नियमों का पालन करना पड़ता है। सबरीमाला मंदिर में आने के लिए श्रद्धालुओं को 41 दिनों का व्रत रखना पड़ता है। चूंकि पीरियड के कारण महिलाएं यह व्रत पूरा नहीं कर पाती, इसलिए उन्हें मंदिर में प्रवेश नहीं दिया जाता, लेकिन पुरुषों को यह व्रत पूरा करके ही मंदिर आना होता है। मंदिर में प्रवेश के लिए श्रद्धालुओं को 18 पवित्र सीढ़ियां चढ़नी पड़ती है। ये सीढ़ियां सिर्फ वही लोग चढ़ते हैं जिन्होंने 41 दिनों का कठिन उपवास किया हो। सबरीमाला मंदिर के 18 सीढ़ियां चढ़ते समय श्रद्धालुओं को सीढ़ी के पास घी से भरा नारियल फोड़ना पड़ता है। नारियल का एक टुकड़ा हवन कुंड में डाला जाता है, जबकि दूसरा टुकड़ा प्रसाद के रूप में श्रद्धालु अपने साथ ले जाते हैं। मंदिर में आने से पहले सबरीमाला के तीर्थयात्रियों को नीले या काले रंग के कपड़े पहनने पड़ते हैं। जब तक यात्रा पूरी न हो जाए तब तक वे अपनी दाढ़ी मूछ नहीं बनवा सकते। सबरीमाला तीर्थ यात्रा के दौरान प्रत्येक श्रद्धालु को अपने माथे पर चंदन का लेप लगाना पड़ता है। इसके अलावा पंपा नदी में स्नान करने के बाद गणपति की पूजा करनी पड़ती है और फिर मंदिर की ओर प्रस्थान किया जाता है। इस मंदिर में प्रवेश करते समय श्रद्धालु को तत्त्वम असि मंत्र का जाप करना पड़ता है। इस मंत्र का अर्थ है वह तुम ही हो। दोस्तों, आपको बता दें कि केरल के सबरीमाला मंदिर में 10 से 50 वर्ष की आयु की महिलाओं के प्रवेश पर प्रतिबंध है। करीब 800 साल पुराने इस मंदिर में यह मान्यता पिछले काफी समय से चली आ रही है। माना जाता है कि भगवान ayyappa अविवाहित थे और हिंदू धर्म में पीरियड्स के दौरान महिलाओं को अपवित्र माना जाता है, जिसके कारण उन्हें इस मंदिर में प्रवेश की अनुमति नहीं थी। हालांकि 28 सितंबर 2018 को सर्वोच्च न्यायालय ने महिलाओं के प्रवेश पर प्रतिबंध का असंवैधानिक और भेदभावपूर्ण घोषित किया। 2 जनवरी 2019 को 50 साल से कम उम्र की दो महिलाओं ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पहली बार सबरीमाला मंदिर में पूजा पाठ किया था। दोस्तों, आपको बता दें कि सीधे सबरीमाला मंदिर पहुंचने के लिए कोई साधन उपलब्ध नहीं है। पंपा नामक स्थान तक बस से पहुंचने के बाद सबरीमाला मंदिर पैदल जाना पड़ता है। रास्ता थोड़ा कठिनाई भरा होता है और मंदिर के आसपास पहाड़ियां और पेरियार अभयारण्य होने के कारण जानवरों का भी खतरा बना रहता है। सबरीमाला का सबसे निकटतम हवाई अड्डा कोची और तिरुवनंतपुरम है। यह हवाई अड्डा नई दिल्ली, हैदराबाद, मुंबई, बेंगलोर और कोलकाता से जुड़ा हुआ है। यहाँ पहुंचने के बाद आप बस या ट्रेन से पंपा पहुंच सकते हैं, जो कोची हवाई अड्डे से 104 किलोमीटर दूर है। दोस्तों, KSRTC ने सबरीमाला तीर्थ यात्रियों की सुविधा के लिए पंपा से कोयम्बटूर, पलानी से थेकानसी के लिए बस सेवा शुरू की है। इसके लिए तमिलनाडु और कर्नाटक सरकार द्वारा पंपा के लिए बसों का संचालन किया गया है। इन बसों के माध्यम से आप सबरीमाला पहुंच सकते हैं। दोस्तों, सबरीमाला का निकटतम स्टेशन चेंगानूर और कोट्टायम है, जो सड़क द्वारा पंपा से जुड़ा हुआ है। पर्यटक ट्रेनों से कोट्टायम, एर्नाकुलम या चेंगानूर पहुंच सकते हैं। इसके बाद बस के द्वारा पंपा पहुंचकर वहां से पैदल सबरीमाला जा सकते हैं। दोस्तों, सनातन या हिंदू धर्म और भारतीयता के हर पहलू के बारे में हर माध्यम से जानकारी जुटाकर उसको पूर्ण व सत्य रूप से आप लोगों तक पहुंचाना मेरा कर्तव्य है। यदि किसी भी विषय में मुझसे किसी भी प्रकार की कोई भी त्रुटि हो तो कृपया इस वीडियो में कमेंट करके मुझे अवगत कराएं। आशा करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। हर हर महादेव।